और सिधा रुख पीम मोदी का करेंगे जहां पर वो मन की बात करें देश को संभूधित कर रहे हैं तो पीम मोदी की मन की बात में मेरे प्यारे देश वाद्शियों नमस्कार आज मन की बात के एक और एपिसोड के जरिये हमें एक साथ जुड रहे हैं ये 2022 की पहली मन की बात है आज हम फिर ऐसी चर्चाओं को आगे बढ़ाएंगे जो हमारे देश और देश वाद्शियों की सकारात्मक प्रेणाओं और सामोही प्रयासों से जुड़ी होती है आज हमारे पुझ्य बापू महत्मा गांदी जी की पुन्यति थी भी है तीस जनुवरी का ये दिन हमें बापू की शिक्षाओं की याद देराता है अभी कुछ दिन पहले ही हमने गणतंत्र दीवस भी मनाया दिल्ली में राजपत पर हमने देश के शौरी और सामर्थ की ज उसने सबको गर्व और उत्सा से भर दिया है एक परिवर्तन जो आपने देखा होगा अब गनतंत्र दिवस समारों 23 जनुवरी यानि नेता जी सुभाचंद्र बोश की जन्मजयनति से शुरू होगा और 30 जनुवरी तक यानि गांदी जी की पुन्यतिति तक चड़ेगा इंडिया गेट पर नेता जी की डिजिटल प्रतीमा भी स्थापीद की गई है इस बात का जिसप्रकार से देश ने स्वागत गिया देश के हर कोने से आनन की जो लहर उठी हर देश्वासी ने जिस प्रकार की वावनाय प्रगट की उससे हम कभी भूल नहीं सकते हैं साथियों आजहदी के अमुरुत महुत सों में देश इन प्रयासों के जरिये अपने राष्ट्रिये प्रतिकों को पुनर का उत्सा जगेगा देश में अभी पदम संवान के भी गोश्णा हुई है पदम पुरसकार पाने वाले में कई ऐसे नाम भी है जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं साधारन परिस्तितियों में असाधान काम किये हैं जैसे कि उत्राखन की बसंती देवी जी को पदमस्री से सम्मानित किया गया है बसंती देवी ने अपना पूरा जीवन संगर्षों के बीच जीया कम उम्र में ही उनके पती का नीधन हो गया था और वो एक आस्रम में रहने लगी यहां रहकर उन्होंने नदी को बचाने के लि यह भी काफी काम किया है इसी तरह मनिपूर की 77 साल की लोरेंबं बिनो देवी दसकों से मनिपूर की लीबा टेक्स्टाइल आर्ट का सवरक्षन कर रही है उन्हें भी पदमस्री से सम्मानित किया गया है मत्यप्रदेश के अर्द्यून सी को बैगा आदिवासे नृत्ति की कला को पहचान दिलाने के लिए पदमसंवान पाने वाले एक और व्यक्ति हैं स्रीमान अमाई महालिंगा नाइक एक किसान है और करनाटका के रहने वाले हैं इन्हें कुछ लोग कहते हैं उन्होंने खेती में ऐसे ऐसो इनोवेशन किये हैं जिनने देखकर कोई भी हैरान र चोटे किसानों को हो रहा है ऐसे और भी कई अंसंग हीरोज हैं जिने देश ने उनके योगदान के लिए सम्मानित किया है आप जरूर इनके बारे में जानने की कोशिश करिए इनसे हमें जीवन में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा मेरे प्यारे देशवासियों अमरित महत्सव पर आप सब साथे मुझे धेरों पत्र और मैसेज भेजते हैं कई सुझाव भी देते हैं इसी स्रंकला में कुछ ऐसा हुआ है जो मेरे लिए अब इसमर्णिया है मुझे एक करोड से ज्यादा बच्चों ने अपने मन की बात पोशकार के जरिये लिख कर भीजी हैं यह एक करोड पोशकार देश के अलग-अलग हिस्सों से आये हैं विदेश से भी आये हैं समय निकालकर इन में से काफ़ी पोशकार को मैंने पढ़ने का प्रयास किया है इन पोशकार में इस बात के दर्शन होते हैं कि देश के भविश्य के लिए हमारी नई पीडी की सोच कितनी व्यापक और कितनी बड़ी है मैंने मन की बात के स्रोताओं के लिए कुछ पोशकार चांटे हैं जिनने मैं आप से शेयर करना चाहता हूँ जैसे यह एक असम के गुहाटी से रिद्दिमा स्वर्गियारी का पोशकार है रिद्दिमा क्लास सेवंद की स्टूडेंट है और उन्होंने लिखा है कि वो आजादी के सौवे साल में एक ऐसा भारत देखना चाहती है जो दुनिया का सबसे स्वच्छ देश हो आतंगवाद से पुरी तरह से मुक्त हो शत्म प्रतिशत साक्षर देशों में शामिल हो जीरो एक्सिडेंट कंट्री हो और सस्टेनेबल तक्निक से फूर्ड में सक्षम हो रिद्यमा हमारी बेटियां जो सोचती है जो सपने देश के लिए देखती है वो तो पूरे होते ही है जब सबके प्रयास जुडेंगे आपकी युवापीडी इसे लक्ष बनाकर काम करेगी तो आप भारत को जैसा बनाना चाहती है वैसे जुरूर होगा एक पोश्कार मुझे उत्तर प्रदेश के प्रयाग राज की नव्या वर्मा का भी मिला है नव्या ने लिखा है कि उनका सपना 2047 में ऐसे भारत का है जहां सभी को सम्मानपून जीवन मिले जहां किसान सम्रुद्ध हो और ब्रश्टाचार न हो नव्या देश के लिए आपका सपना बहुत सरहानी है इस दिशा में देश तेजी से आगे भी बट रहा है आपने प्रश्टाचार मुक्त भारत की भारत की प्रश्टाचार तो दीमक की तरह देश को खोखला करता है उससे मुक्ती के लिए 2047 का इंतजार क्यों ये काम हम जल्द से जल्द करना है और इसके लिए बहुत जरूरी है कि हम अपने करतव्यों को प्रश्टाचार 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 मेरे सामने हैं चेन्यी से मुहमत इबराहीम का इबराहीम 2047 में भारत को रक्षा के खेत्र में एक बड़ी ताकत के रुप में देखना चाहते हैं वो चाहते हैं कि चंद्रमा पर भारत का अपना रिजर्ट बेश हो और मंगल पर भारत मानव आबादी को बसाने का काम शुरू करे साथ ही इबराहीम पृत्वी को भी प्रदूशन से मुक्त करने में भारत की बड़ी भूमिका देखते हैं इबराहीम जिस देश के पास आप जैसे नवजमान हो उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है साथियों मेरे सामने एक और पत्र है मद्र प्रदेश के राइसेन में सरस्वती विद्या मंदिन में क्लास दस की छात्रा भावना का सबसे पहले तो मैं भावना को कहूंगा कि आपने जिस तरह अपने पोश्कार को तिरंगे से सजाया है वो मुझे बहुत अच्छा लगा भावना ने क्रांतिकारी शिरिश कुमार के बारे में लिखा है साथियों मुझे गोवा से लौरेंचियो परेरा का पोश्कार भी मिला है ये क्लास 12 की स्टुडेंट है इनके पत्र का भी विशे हैं आजादी के अंसंग हिरोस मैं इसका हिंदी भावरता आपको बता रहा हूँ इन्होंने लिखा है विकाजी कामा भारतिये स्वतंतरता संगराम में शामिल रही सबसे बहदूर महिलाओं में से एक थी उन्होंने बेटियों को ससक्त करने के लिए देश विदेश में बहुत से अभियान चड़ाए अनेट प्रदर्शनिया लगाई निश्चित तोर पर भीकाजी कामा स्वाधीन तांदोलन की सबसे जाबाज महिलाओं में से एक थी 1907 में उन्होंने जर्मनी में तिरंगा फैराया था इस तिरंगे को डिजाइन करने में जिस व्यक्ति ने उनका साथ दिया था वो थे सिरी शामजी कृष्ण वर्मा सिरी शामजी कृष्ण वर्मा जी का नीधन 1930 में जेनेवे में हुआ था उनकी अंति मिच्छा थी कि भारत की आजादी के बाद उनकी अस्थियां भारत लाई जाए वैसे तो 1947 में आजादी के दूसरे ही दिन उनकी अस्थियां भारत वापिस लानी चाहिए थी लेकिन ये काम नहीं हुआ शायद परमात्मा की इच्छा होगी ये काम मैं करूँ और इस काम का सहुभागिया भी मुझे ही मिला जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था तो बस 2003 में उनकी अस्थियां भारत लाई गई थी शाम जी कृष्ण वर्मा जी के स्मृति में उनके जन्मस्तान कच के मांडवी में एक समारक का निर्मान भी हुआ है साथियों भारत की आजादी के अमरित महोत्सव का उत्सा केवल हमारे देश में ही नहीं है मुझे भारत के मित्र देश क्रोएशिया से भी 75 पोष्ट कार्ड मिले हैं क्रोएशिया के जागरिब में स्कूल अफ एप्लाइड आर्ट्स एंड डिजाइन के स्टूडेंट्स उन्होंने ये 75 कार्ड्स भारत के लोगों के लिए भेजे हैं और अमरित महोत्सव की बधाई दिये हैं मैं आप सभी देश्वाशियों की तरफ से क्रोएशिया और वहां के लोगों को धन्यवाद देता हूँ मेरे प्यारे देश्वाशियों भारत सिक्षा और ज्ञान की तपोभुमी रहा है हमने सिक्षा को किताबी ज्ञान तक ही सिमित नहीं रखा बलकि इसे जीवन के एक समग्र अनुभव के तोर पर देखा है हमारे देश की महान विभुत्यों का भी सिक्षा से गहरा नाता रहा है पंडित मदन महन मालेविया जी ने जहां बनार्ज हिंदू विश्वे विद्याले की स्थापना की वहीं महत्मा गांदी ने गुजराद विद्यापिट के निर्मान में अहम भुमी का निभाई गुजराद के आनन में एक बहुत ही प्यारी जगह है वल्लब विद्यानगर सरदार पटेल के आगरह पर उनके दो सहियोग्यों भाईका का और विखा भाईने वहाँ युवाओं के लिए शिक्षा केंद्रों के स्थापना की इसी तरह पस्चिम बंगाल में गुरुदेव रविद्यनाठ टेगोर ने सांते निकेतन के स्थापना की महराज गायकवार भी शिक्षा के प्रबल समर्थकोमा से एक थे उन्होंने कई सिक्षन समस्तावनों का निर्मान करवाया और डॉक्टर अम्बेड कर और से अर्विंदों समेथ अने की विभूतियों को उच्च शिक्षा के लिए फ्रेरित किया ऐसे ही महानाभावा की सुची में एक नाम राजा महेंदर प्रताप सीजी का भी है राजा महेंदर प्रताप सीजी ने एक टेक्निकल स्कूल की स्थापना के लिए अपना घरी सौप दिया था उन्होंने अलिगड और मतुरा में सिक्षा केंदरों के निर्मान के लिए खू बभाग्य प्राप्त हुआ मुझे खुशी है कि सिक्षा के प्रकास को जन जन तक पहुचाने की वही जीवन्ध भावना भारत में आज भी कायम है क्या आप जानते हैं किस भावना की सबसे सुन्दर बात क्या है वो यह है कि सिक्षा को लेकर ये जागरुकता समाज में हर स्तर पर दिख रही है तमिलनाडु के त्रिपूर जिले के उदुम लपेट ब्लॉक में रहने वाली तायमल जी का उधारन तो बहुत ही प्रेणादाई है तायमल जी के पास अपनी कोई जमिन नहीं है बर्सों से इनका परिवार नारियल पानी बेच कर अपना गुजर बसर कर रहा है आर्थिक स्तिती भले अच्छी ना हो लेकिन तायमल जी ने अपने बेटी बेटी को पढ़ाने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी थी उनके बच्चे चिन्विरम पट्टी पंचायत विनियन मिडल स्कूल में पढ़ते थे ऐसे ही एक दिन स्कूल में अभिभावकों के साथ मिटिंग में ये बात उठी कि कक्षाओं और स्कूल की स्तिती को सुधारा जाए स्कूल इंफ्रस्रक्चर को ठीक किया जाए इसके बाद तायमल जी ने जो किया उसकी कलपना कोई नहीं कर सकता था जिन तायमल जी ने नरियल पानी बेच बेच कर कुछ पुझी जमा के थी उन्होंने एक लाक रुपिय स्कूल के लिए दान कर दिये वाकई ऐसा करने के लिए बहुत बड़ा दिल चाहिए सिवाबाव चाहिए तायमल जी का कहना है अभी जो स्कूल है उसमें आठवी कक्षा तक की पढ़ाई होती है अब जब स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर सुदर जाएगा तो यहां हाइर सेकंडरी तक की पढ़ाई होने लगेगी हमारे देश में सिख्षा को लेकर यह वही भावना है जिसकी मैं चर्चा कर रहा था मुझे IIT BHU के एक एलियूमेनस के इस तरह के दान के बारे में भी पता चला है BHU के पुर्वचात्रफ जाएग चौधरी जी ने IIT BHU Foundation को एक मिलियन डाडर यानि करीब करीब साड़े साथ करोड रुप्या डोनेट किये साथियो हमारे देश में अलग-अलग शेत्रों से जुड़े बहुत सारे लोग है जो दूसरों की मदद कर समाज के प्रती अपने जिम्मेदारी का निर्वा कर रहे हैं मुझे बहुत खुशी है कि इस तरह के प्रयास उच्च शिक्षा के खेत्र में खास कर हमारी अलग-अलग आयाइटीज में निरंतर देखने को मिल रहे हैं केंद्रिय विश्वे विध्यालव में भी इस प्रकार के प्रेड़क उधारों की कमी नहीं है इस तरह के प्रयासों को और बढ़ाने के लिए पिछले साल सितंबर से देश में विध्यान जली अभियान की शुरुआत हुई है इसका उदेश अलग-अलग संगठनों, CSR और निजीक शेत्र की भागिदारी से देश भर के स्कूलों में सिख्षा की गुनवत्ता में सुधार लाना है विध्यान जली, सामुईदाई, भागिदारी और ओनर्शिप की भावना को आगे बढ़ा रही है अपने स्कूल, कॉलेज से निरंतर जुड़े रहना, अपनी क्षमता के अनुसार कुछ न कुछ योगदान देना ये एक ऐसी बात है जिसका संतोष और आनन, अनुभव लेकर ही पता चलता है मेरे प्यारे देश्वासियों, प्रकूति से प्रेम और हर जीव के लिए करुणा, ये हमारी संस्कृति भी है और सहच स्वभाव भी है हमारे इनी संस्कारों की जलक अभी हाली में तब दिखी, जब मद्द प्रदेश के पैंच टाइगर रिजर्व में एक बागिन ने दुनिया को अलविदा कर दिया इस बागिन को लोग कॉलर वाली बागिन कहते थे, वन विभाग ने इसे टी फिप्टिन नाम दिया था इस बागिन की मृत्यु ने लोगों को इतना भावुक कर दिया जैसे उनका कोई अपना दुनिया छोड़ गया हो लोगों ने वकाइदा उसका अंतिम समस्कार किया, उसे पूरे सम्मान और स्नहे के साथ बिदाई दी आपने भी ये तस्विरें सोशल मिडिया में जुरूर देखी होगी पूरी दुनिया में प्रकूती और जीवों के लिए हम भारतियों के इस प्यार की खुप सरहना हुई कॉलर वाली बागिन ने जीवनकाल में 29 सावकों को जन्म दिया और 25 को पाल पोसकर बड़ा भी बनाया हमने टी 15 के इस जीवन को भी सेलिबरेट किया और जब उसने दुनिया छोड़ी तो उसे भावक विदाय भी दी यही तो भारत के लोगों की खुपी है हम हर चेतन जीव से प्रेम का सम्मद बना लेते हैं ऐसा ही एक द्रश्य है हमें इस बार गणतंत्र दिवेश की परेड में भी देखने को मिला इस परेड में प्रेसिडेंस बोडिगार्ट के चार्जर घोड़े विराट ने अपनी आखरी परेड में हिस्सा लिया घोड़ा विराट 2003 में राष्ट्रपती भवन आया था और हर बार गणतंत्र दिवस पर कमांडेंट चार्जर के तौर पर परेड को लीड करता था जब किसी विदेशी राष्ट्राध्यक्ष का राष्ट्रपती भवन में स्वागत होता था तब भी वो अपनी ये भुमी का निभाता था इस वर्ष आर्मी डे पर घोड़े विराट को सेना प्रमुगद्वारा कौस कमेंडेशन कार्ड भी दिया गया विराट की विराट सेवाओं को देखते हुए उसकी सेवा निवृत्ति के बाद उतने ही भव्य तरीके से उसे विदाई दी गई मेरे प्यारे देशवासियों जब एक निष्ट प्रयास होता है नेक नियत से काम होता है तो उसके परणाम भी मिलते हैं इसका एक बहतरीन उधारन सामने आया है असम से असम का नाम लेते ही वहाँ के चाय बागान और बहुत सारे नेशनल पार्क का ख्याल आता है साथी एक सिंग वाले गेंडे एनि वन हों ड्राइनो की तस्वीर भी हमारे मन में उभरती है अब सभी जानते हैं कि एक सिंग वाला गेंडा हमेशा से असमिया संस्कृति का हिस् वेका जी का ये गीत हर एक कान में गुंचता होगा काजी रंगार सी रखियो जी पोरिवे हस्ती बैगर रदे बात एक खर गर गर प्रिपी भी ये साई बोखीर खुओ दिया प्रकार मूर काजी रंगा नहाई जे बन्ना साथियों इस गीत का जो अर्थ है वो बहुत सुसंगत है इस गीत में कहां गया है काजी रंगा का हरा भरा परिवेश हाथी और भाग का निवास एक सिंग वाले गैंडे को पृत्वी देखे पक्षियों का मधूर कलरव सुने असम की विश्व प्रसिद्ध हद करगा पर बुनी गई मुंगा और एरी की पोशाकों में भी गैंडों की आकृति दिखाई देती हैं असम की संस्कृति में जिस गैंडे की इतनी बड़ी महिमा है उसे भी संकटों का सामना करना पड़ता था वर्थ 2013 में 37 और 2014 में 32 गैंडों को तसकरों ने मार डाला था इस चुनोती से निपटने के लिए पिछले साथ वर्षों में असम सरकार के विशेश प्रयासों से गैंडों के सिकार के खिलाप एक बहुत बड़ा अभियान चलाये गया पिछले 22 सितनबर को वर्ड राइनो डे के मोके पर तसकरों से जब किये गए 2400 से जादा सिंगों को जला दिया गया था यह तसकरों के लिए एक सक्त संदेश था ऐसे ही प्रयासों का नतीजा है कि अब असम में गैंडों के सिकार में लगातार कमी आ रही है जहां 2013 में 37 गैंडे मारे गए थे वही 2020 में दो और 2021 में सिर्फ एक गैंडे के सिकार का मामला सामने आया है मैं गैंडों को बचाने के लिए असम के लोगों के संकल्प की सरहना करता हूँ साथियों भारतिय संस्कृति के विविद रंगों और आध्यात्मिक शक्ति ने हमेशा से दुनिया भर के लोगों को अपनी और खीचा है अगर मैं आपसे कहूं कि भारतिय संस्कृति अमेरिका, कनेडा, दुबई, सिंगापूर, पस्चिम यूरोप और जापान में बहुत ही लोग प्रिया है तो यह भारत आपको बहुत सामानले लगेगी आपको कोई हरानी नहीं होगी लेकिन अगर यह कहूं कि भारतिय संस्कृति का लेटिन अमेरिका और साउथ अमेरिका में भी बड़ा आकर्शन है तो आप एक बार जरूर सोच में पढ़ जाएंगे मेक्सिको में खादी को बढ़ावा देने की बात हो एफिर ब्राजिल में भारतिय परंपराओं को लोगप्रिय बनाने का प्रयास मन की बात में हम इन विशोप को अर्जेंटिना में फहरा रहे भारतिय संस्कृति के पर्चम के बारे में बताऊंगा अर्जेंटिना में हमारी संस्कृत को बहुत पसंद किया जाता है 2018 में मैंने अर्जेंटिना की अपनी आत्रा के दोरान योग के कारकम में योगा फोर पीस में हिस्सा लिया था यहां अर्जेंटिना में एक संस्ता है हस्तिनापूर फाउंडेशन आपको सुन करके असरे होता है ना कहां अर्जेंटिना और वहां भी हस्तिनापूर फाउंडेशन यह फाउंडेशन अर्जेंटिना में भारतिय वैदिक परंपराओं के प्रसार में जुटा है इसकी स्थापना 40 साल पहले एक मेडम प्रोफेसर एडा एलबरेट ने की थी आज प्रोफेसर एडा एलबरेट नब्वे वर्सकी होने जा रही है भारत के साथ उनका जुडाव कैसे हुआ ये भी बहुत दिल्चस्प है जब वो 18 साल की थी तब पहली बार भारतिय संस्कृति की शक्ति से उनका परिचे हुआ उन्होंने भारत में काफी समय भी बिताया भगवत गीता और उपनिशतों के बारे में गहराई से जाना आज हस्तिनापूर फाउंडेशन के 40,000 से अधिक सदस्य हैं और अर्जेंटिना एवं अन्य लेटिन अमेरिके देशों में इसकी करीब 30 साखाये हैं हस्तिनापूर फाउंडेशन ने स्पेनिस भासा में 100 से आश्रम भी बहुत मनमोहक है आश्रम में 12 मंदिरों का निर्मान कराया गया है जिन में अनेक देवी देवताओं की मुर्तियां है इन सब के केंद्रे में एक ऐसा मंदिर भी है जो अद्वैत वादी ध्यान के लिए बनाया गया है साथियों ऐसे ही सेंक्ड उधारन यह बताते हैं हमारी संस्कृति हमारे लिए ही नहीं बलकि पूरी दुनिया के लिए एक अनमोल धरोहर है दुनिया भर के लोग उसे जानना चाहते हैं समझना चाहते हैं जीना चाहते हैं हमें भी पूरी जिम्मेदारी के साथ अपनी सांस्कूरूतिक विरासत को खुद अपने जीवन का हिस्सा बनाते हुए सब लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करना चाहिए मेरे पैरे देश्वासियो मैं बाप से और खास कर अपने युवाओं से एक प्रश्णा करना चाहता हूँ अब सोचिए आप एक बार में कितने पुशप कर सकते हैं मैं जो आपको बताने वाला हूँ वो निश्चित रुप से आपको आश्यर्य से भर देगा मणीपूर में 24 साल के युवा थोना ओजम दिरंजोय सी ने एक मिनिट में 109 पुशप का रिकॉर्ड बनाया है दिरंजोय सी के लिए रेकॉर्ड तोड़ना कोई बात नहीं नहीं है इससे पहले पर उन्होंने एक मिनिट में एक हाथ से सबसे ज़्यादा नकल पुशप का रिकॉर्ड बनाया था मुझे पूरा विश्वास है कि निरंजोय सी ही से आप प्रेरित होंगे और फिजिकल फिटनेस को अपने जीवन का हिस्सा बनाएगे साथियों आज मैं आपके साथ लदाग की एक ऐसी जानकारी साजा करना चाहता हूँ जिसके भारे में जानकर आपको जरूर गर्व होगा लदाग को जल्द ही एक शांदार ओपन सिंथेटिक ट्रेक और एस्टो टर्फ फुटबॉल स्टेडियम की सौगाद मिलने वाली है यह स्टेडियम दस हजार फिट से अधिक की उचाई पर बन रहा है और इसका निर्मान जल्द पूरा होने वाला है लदाग का यह सबसे बड़ा ओपन स्टेडियम होगा जहां तीस हजार दर्सक एक साथ बैठ सकेंगे लदाग के इस आधनिक फुटबॉल स्टेडियम में आठ लेन वाला एक सिंथेटिक ट्रेक भी होगा इसके अलावा यहां एक हजार बेड़ वाले एक होस्टेल की सुविदा भी होगी आपको यह जानकर भी अच्छा लगेगा इस स्टेडियम को फुटबॉल की सबसे बड़ी समस्ता फीफा ने भी सर्टिफाइ किया है जब भी स्पॉर्ट का ऐसा कोई बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर तयार होता है तो यह देश के युवाओं के लिए बहतरिन अवसर लेकर आता है साथ साथ जहां यह व्यवस्ता होती है वहां भी देश भर के लोगों का आना जाना होता है टूरिजम को बढ़ावा मिलता है और रोजगार के अनेक अवसर प्रदा होते हैं इस टेडियम का भी लाब लदाब के हमारे अनेको युवाओं को होगा मेरे प्यारे देश माचियो मन की भात में इस बार भी हमने अनेक विश्यों पर बात की एक विश्यों और है जो इस समय सब के मन में है और वो है कोरोना का कोरोना की नई वेव से भारत बहुत सफलता के साथ लड़ रहा है ये भी गर्वत की बात है कि अब तक करीब करीब साड़े चार करोड बच्चों ने कोरोना वैक्षिन की डोज ले ली है इसका मतलब यह हुआ कि 15 से 18 साल की आयू वर्क के लगबग 60 प्रतिशत यूथ ने 3 से 4 हपते में ही टीके लगवा लिये है इससे न केवल हमारी वाओं के रक्षा होगी बलकि उन्हें पढ़ाई जारी रखने में भी मदद मिलेगी एक और अच्छी बात ये भी है कि 20 दिन के भीतर ही एक करोड लोगों ने प्रिकॉशन डोज भी ले ली है अपने देश की वैक्सिन पर देशवासियों का ये भरोसा हमारी बहुत बड़ी ताकत है अब तो कोरोना संक्रमन के केस भी कम होने शुरू हुए हैं ये बहुत सकारात्मक संकेत हैं लोग सुरक्षित रहें देश की आर्थिक गतिविध्यों की रप्तार बनी रहे हर देश वासी की यही कामना है और आप तो जानते ही हैं मन की बात में कुछ बाते में कहे बिना रही नहीं सकता हूं जैसे स्वच्छता अभ्यान को हमें भूलना नहीं है सिंगल यूद्ट प्लास्टिक के खिलाब अभ्यान को हमें और तेजी लाने ही जरूरी है वोकल्फ और लोकल का मंत्र यह हमेरी जिम्मेबारी है हमें आत्म निर्भर्थ भारत अभ्यान के लिए जी जान से जूटे र पहुचेगा इसी कामरा के साथ मैं आपसे विजा लेता हूं बहुत बहुत धन्यवाद